हेलो गाइस, मैं अविनाश और आज मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने YouTube channel SketchUp Hindi पे। तो जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम ग्रास कैसे बना सकते हैं, V-Ray के थ्रू realistic ग्रास कैसे बना सकते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से आज हम Carpet बनाने वाले हैं। तो मैंने सेम तरीके के Carpet रखे हुए हैं, जैसे ये दोनों सेम है, सिर्फ एक में मटेरियल नहीं है, दूसरे में ग्रास का मटेरियल डाला हुआ है यहाँ पे, ठीक है। एंड तीसरा प्रॉपर Carpet की तरह होता है जो है, ठीक है। लेकिन ये फ्लैट है, इसमें मैंने कुछ भी यूज़ नहीं किया है, ठीक है। तो आज हम इसे realistic ग्रास की तरह रेंडर करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं टॉप व्यू पे आता हूँ। तो अब इसे रेंडर करके देखते हैं। तो रेंडर जब हम करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले हमें एसेट मैनेजर ओपन करना है। तो ये देखिए, ये हमारा एसेट मैनेजर ओपन हो गया है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसे और सिंपल सेटिंग्स में जाके हम अपनी चीज़ें थोड़ा सा मीडियम करते हैं, रेंडर आउटपुट को थोड़ा सा बढ़ाते हैं, ठीक है, और इसे मीडियम पे कर देते हैं, ठीक है, और रेंडर करते हैं। तो फर्स्ट रेंडर हमें दिखेगा कि एक्चुअल में कैसी सीन आ रही है सारी, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल फ्लैट है, ये भी फ्लैट है और ये भी फ्लैट है, ठीक है, तीनों फ्लैट है। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो ये देखिए, इसमें हम करेंगे तीनों में यहाँ पे ये है एक फ़र ऐड करना, ठीक है, सिंपल। तो फ़र ऐड करने के लिए मैं तीनों में फ़र ऐड करूँगा, साथ में एसेट मैनेजर ओपन कर लेता हूँ ताकि हमें दिखता रहे कि एक्चुअल में क्या हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो अभी यहाँ पे नहीं है, तो इसे देखिए, आप इसे भी डायरेक्ट सेलेक्ट करके एंड यहाँ पे फ़र को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए, जैसे ही मैंने फ़र को सिलेक्ट किया, यहाँ पे फ़र एक बन गया है, ठीक है, लेकिन इसमें कुछ आया नहीं है अभी, तो इसलिए मैं इसे हटा दे रहा हूँ, डिलीट। यहाँ से इसे सेलेक्ट करना है सिंपल, और यहाँ से फ़र को सिलेक्ट करना है। जैसे सेलेक्ट कीजिएगा, आप दे, देखा है कि ये ईज़िली यहाँ पे आ गया है, ठीक है। और यहाँ पे हम देखेंगे ये, तो इस तरीके का फिर उसके बाद खुलेगा फ़र, ये आया और ये, और उसके बाद सेम मैं दो सबको साथ लेके करता हूँ, इसे करिया और यहाँ पे मैं इसे भी करता हूँ फ़र, तो ये देखिए हैशटैग वन के साथ आया। एंड तीसरे को भी सिलेक्ट करते हैं और फिर इसे, तो ये हैशटैग टू के साथ आया है, ठीक है। तो सबसे पहला वाला में कोई हैशटैग नहीं है, दूसरे में हैशटैग वन और तीसरे में हैशटैग टू है। तो अब हमें करना क्या है, और तीनों को मैंने इसलिए रखा है ताकि डिफरेंस पता चल सके, ठीक है। आ, जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो पर एरिया रखना है। यहाँ पे दो तरीके के होते हैं, पर फेस और पर एरिया। तो पर एरिया रखेंगे। काउंट कि आपको कितना चाहिए ये, तो मैं इसे फुल कर देता हूँ सीधा सीधा, ठीक है। लेंथ आपको जैसे कई Carpet, मुझे जो Carpet पसंद है उसके रग्स बहुत ही छोटे होते हैं, ठीक है, मतलब मतलब उसके थ्रेड जो होते हैं वो बहुत छोटे छोटे होते हैं, वो ज़्यादा पसंद है, और डेंस ज़्यादा होते हैं वो, ठीक है। तो मैं लेंथ को ज़्यादा नहीं कर रहा, पॉइंट फाइव रख रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। डिपेंड करता है, अगर आप एम एम में काम करेंगे तो शायद लेंथ की लेंथ चेंज करना पड़े, और मैं फिट इंचेस में काम कर रहा हूँ तो पॉइंट फाइव एम एम मेरे हिसाब से सही है। थिकनेस ओके, तो ये चीज़ें आपको दिखेंगी कैसे ये भी दिखाना पड़ेगा, तो मैं थोड़ा-थोड़ा इन्हें ऐसे रख ले रहा हूँ। टेपर वगैरह सब कुछ सही है, बाकी मैं ज़्यादा कुछ भी चेंजेस नहीं कर रहा, सिंपल, ठीक है। तो ये हमारा इसमें चेंज हुआ है लास्ट वाले में, सेम इसमें भी हम चेंज कर रहे हैं, इसे फुल कर दे रहे हैं, लेंथ यहाँ रहने दे रहे हैं, इसे भी यहाँ कर दे रहे हैं, एंड फॉर वन में फुल लेंथ और ये सब बढ़ा दिया, ठीक है। अब सीन वन पे जाके एक ही बार रेंडर करेंगे, फिर हम देखते हैं क्या दिखता है हमें, ठीक है। तो ये रेंडर हुआ। अगर मैं यहाँ पे कंपेयर कर, कंपैरिजन करूँ फर्स्ट और सेकंड के बीच में, यहाँ और यहाँ, तो आप देख सकते हो पहले बिल्कुल फ्लैट था, अब इसके थ्रेड्स प्रॉपर शार्प दिखने लग गए हैं। और यहाँ पे भी देख सकते हैं आप, इस Carpet में भी ये बिल्कुल यहाँ पे प्लेन था और अब यहाँ पे थ्रेड्स दिखने लगे। तो मुझे इस तरीके के थ्रेड्स पसंद आते हैं, लेकिन और थोड़े छोटे होंगे तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा मुझे, ठीक है। तो कई लोगों के थोड़े बड़े थ्रेड्स पसंद आते हैं, कईयों को छोटे, तो वो आप देख सकते हैं। तो अब सिंपल क्या है कि मैंने तीन जगह पे क्यों किया, ठीक है। इसमें चेंजेस कलर को लेकर चेंजेस नहीं होते हैं, इसलिए मैंने इस तरीके से किया। जैसे कि आप देख सकते हैं कि अगर, और हाँ लेंथ तो ये हो गया, लेंथ अगर मैं फुल कर दूं और उसके बाद थिकनेस थोड़ा कम, थिकनेस भी फुल करता हूँ, ठीक है। तो एक एक करके रेंडर देखेंगे, दोनों को क्लोज़ कर देता हूँ मैं, यहाँ से हमें दोनों दिखेंगे सही से ऐसे, ठीक है। एजेस भी दिखेंगे इनके और थ्रेड्स वगैरह भी दिखेंगे। तो इसे रेंडर करते हैं एक बार, ठीक है। आप देख सकते हो इस तरीके से प्रॉपर इसमें थ्रेड्स हमें दिख रहे हैं कि ये किस तरीके से निकले हुए हैं। सबसे पहले तो जब भी आपको जो भी Carpet बनाना हो उसी को प्लेन लाइए आप। जैसे मैंने इस पहले वाले में आप इसमें देख सकते हैं मैंने वाइट रखा था कलर, तो वाइट ही हो गया है। मैंने यहाँ ग्रास कलर का रखा है तो ग्रास कलर ही हुआ है। एंड दूसरे में मैंने क्या किया है, अपना प्रॉपर Carpet की तरह रखा है, तो वो Carpet के डिज़ाइन में ही रेंडर होता है, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं शेप, ठीक है, शेप में अब हम चेंजेस करेंगे और फिर उसके बाद कंपेयर करेंगे, ठीक है। मैं इस सीन को अपडेट कर देता हूँ। तो ये हमारा सीन टू है, ताकि कंपेयर करने में आसान हो। तो उसके बाद अब हम देखो थिकनेस को कम करेंगे, ठीक है ना। थिकनेस कम कर दी, लेंथ वही रहने दी। अब उसके बाद हम रेंडर करते हैं फिर से इसे। तो ये सारी चीज़ें ना आप एक्सपेरिमेंट करेंगे तो आपको ज़्यादा दिखेगा। अब देखिए पहले और अब के मुकाबले में थ्रेड्स कितने कम हो गए। मैंने एक में ही गलती से किया, सिर्फ एक में ही चेंजेस किया तो एक में चेंजेस हुए हैं और दूसरे में चेंजेस नहीं हुए हैं, ठीक है। मैं कंपेयर करके अभी दिखाता हूँ आपको, एक बार ये फाइनल रेंडर हो जाए। ये देखो, तो कंपेयर करते हैं फर्स्ट और सेकंड में। तो यहाँ देखो ये थ्रेड्स कितने मोटे हैं और ये कितने पतले हो गए। सेकंड में मैंने चेंजेस नहीं किए तो ये बिल्कुल भी चेंजेस नहीं हुए, ठीक है। तो फिर से मैं अभी इसमें भी चेंजेस करता हूँ फॉर टू में, और इससे यहाँ करते हैं लेंथ फुल करते हैं, ठीक है। हमने फर्स्ट में कितना रखा है पॉइंट वन नाइन, तो मैं इसमें भी पॉइंट वन नाइन ही कर देता हूँ, ठीक है। अब फिर से एक बार रेंडर करते हैं। तो ये देखिए शार्प दोनों में बिल्कुल शार्प है, ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ पे प्रॉपर घास बनी हुई है। तो आप इसे भी डायरेक्ट रख सकते हो कि अगर आपको सिर्फ घास चाहिए सीधा सीधा, मतलब सीधा चाहिए आपको प्लेन, उसमें कोई अलग तरीके के पेड़ नहीं, कुछ भी नहीं, तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं मेरे हिसाब से। लेंथ वगैरह आप प्रॉपर बढ़ा सकते हैं, कुछ भी नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि ये टेढ़े मेढ़े हैं तो नेचुरल घास तो ऐसा होता ही है। अगर आपको सिर्फ शार्प चाहिए कि खड़ा खड़ा होना चाहिए तो वो भी कर सकते हैं। तो सिंपल उसमें क्या है कि यहाँ जो ग्रेविटी है इसे ज़ीरो कर दीजिए तो इसका बिहेवियर चेंज हो जाएगा। तो एक बार रेंडर करेंगे तो ये देखिए ज़ीरो करते ही ये इसमें और इसमें फ़र्क है। अभी जब पूरा रेंडर होता है तो मैं फिर से एक बार कंपैरिजन दिखाऊंगा आपको। देखिए ये फर्स्ट और ये सेकंड, तो यहाँ पे ग्रेविटी की वजह से सिर्फ ये कितने चेंजेस हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं हुए क्योंकि मैंने इसकी ग्रेविटी में कोई छेड़छाड़ नहीं किया, एंड यहाँ पे चेंजेस हुए हैं। अब जो एक्चुअल ग्रेविटी हम कहते हैं वो कितना होता है हमारा नाइन पॉइंट कुछ समथिंग, नाइन पॉइंट टू या नाइन पॉइंट एट, तो मैं नाइन पॉइंट टू करता हूँ। अब हम रेंडर करेंगे तो हमें एक्चुअल ग्रेविटी दिखेगी, जिससे ये पूरे घास सीधे खड़े खड़े दिखेंगे। अब देख रहे हैं ऐसा लग रहा है जैसे स्ट्रेटनर लगा के किसी ने सीधे कर दिए हो, सारे बाल खड़े कर दिए हैं, बिल्कुल नीचे से राउंड घूम घूम के बिल्कुल सीधे हुए पड़े हैं।
ठीक है, तो ये चीज़ है, आप कंपेयर कर सकते हैं फिर से इसे इसके साथ। ये देखिए यहाँ पे ये कैसे कैसे बिल्कुल बिहेवियर इसका चेंज हो गया है। ठीक है, तो ग्रेविटी शुरू में, स्टार्टिंग में ये फिक्स होती है माइनस थ्री, तो मैं माइनस थ्री ही रख रहा हूँ। ठीक है, माइनस थ्री। ठीक है, तो आई होप कि ये आपको समझ में आया होगा। अब मेरे हिसाब से तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, अगर आपको सिंपल ग्लास दिखाना है, ग्रास दिखाना है और ये दिखाना है, आप देख सकते हैं मैंने इसे क्यों चूज़ किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों सॉलिड है। ठीक है, इसमें मैंने दो कलर या तीन कलर आपको जैसे चूज़ करने हैं वैसे रख सकते हैं। अगर मैं इन्हें कंपेयर करूँ तो ठीक है, तो इसे यहाँ पे रखते हैं और उसके साथ कंपेयर करेंगे। तो इसे ऐड करते हैं अपडेट थ्री में एंड इसे यहाँ जाते हैं। फर थ्री में हमें चेंजेस करने हैं, इसकी लेंथ पूरी करनी है और इसे करना है पॉइंट वन नाइन। ठीक है, ये भी पूरा है, ग्रेविटी सेम है एंड फिर हम रेंडर करते हैं। मैं एक बार इसे दोबारा से चेक कर लेता हूँ, ये दोनों सेम है और ये भी फुल है, फिर रेंडर करते हैं। तो ये देखिए पहले से मटेरियल उस तरीके से डले होने से फ़ायदा क्या है कि जहाँ देखिए इसमें प्रॉपर डिज़ाइन जिस तरीके से बना हुआ था वो गोल्डन की जगह गोल्डन थ्रेड्स निकले हैं एंड ब्लैक की जगह ब्लैक थ्रेड्स आए हैं और ग्रास अपने सॉलिड में था तो वो सॉलिड ग्रास के उसमें आया है। ठीक है, हम एक चीज़ और चेक कर सकते हैं, इसके थ्रेड्स वगैरह आपको अगर कम ज़्यादा करना है तो आप कर सकते हो, नॉर्मल सी चीज़ है। यहाँ से लेंथ को कम कीजिएगा तो ज़्यादा सही आएगा। अगर मैं लेंथ टू कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे जो थ्रेड्स पसंद आते हैं वो कम थ्रेड्स वाले जो बिल्कुल थोड़े से होते हैं निकले हुए, वो ज़्यादा पसंद आते हैं। मैंने किसी और का थ्रेड चेंज कर दिया, ब्लैक की जगह मैंने ग्रास वाले का थ्रेड चेंज कर दिया है। इसे भी चेंज करते हैं, सेम टू टू करते हैं, ठीक है, एंड रेंडर। तो ये देखिए मुझे जो एक्चुअल में पसंद आता है वो इस तरीके का आता है, Carpet या रग पसंद, जो भी बिल्कुल थोड़े थोड़े रग्स को वो फिर फिर फील करे प्रॉपर अच्छे तरीके से पैरों में, ये नहीं कि वो गीले पैर हैं तो उसमें चिपक रहे हैं या कुछ और। ठीक है, कंपैरिजन अगर आप देखें इसे इसे और इसके उसमें, तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितने बड़े बड़े थ्रेड्स हैं और बाकायदा इसमें छोटे थ्रेड्स हैं। ठीक है, और इसमें भी। ठीक है, हम एक चीज़ करके देखते हैं, यहाँ से मटेरियल हम क्या हम मटेरियल ऐड कर सकते हैं।
Carpet और हम अपना रेंडर करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए Carpet करते ही इसने अपने ही आप कलर सेलेक्ट कर लिया है। तो हम एक बार चेक करते हैं क्या मैंने पहले से कोई कलर किया हुआ था इसके ऊपर। हाँ, तो मैंने जो यहाँ Carpet का कलर सेलेक्ट कर रखा था वो देखिए वही है, इसकी वजह से उसका कलर वो आया था, ठीक है। तो हम इसके मटेरियल में देखते हैं। ये देखिए मटेरियल के Carpet में अगर आप कलर चेंज करते हैं, जैसे मैं यहाँ से जाके कोई और कलर चूज़ करता हूँ, इसे चूज़ करता हूँ, इसे, ठीक है, ओपन, और उसके बाद हम रेंडर करते हैं, रेंडर। तो ये देखिए वहाँ से ये चेंज हो चुका है, ठीक है। हम कंपेयर कर सकते हैं, सिंपल सी चीज़ है, एक और दो के बीच में, ये देखिए, ठीक है। तो जो भी है आप इसे चेंज कर सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।